नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नई वीडियो में। भाई अपनी ये जो brezza है इसका भाई एक्सीडेंट हो गया है। मतलब ये लगा लो ज़्यादा बड़ा तो नहीं हुआ पर एक्सीडेंट हुआ भाई। और दिखाऊं मैं आपको कहाँ से ये लगी, तो भाई ये देखो ये पीछे से लगी भाई, यहाँ से ये आपको दिखाई दे रहा होगा। ये पूरा हिस्सा इसका लगा हुआ है, नीचे भी ये चीज़ भी लगी थी। और तो भाई ये देखो ये निशान पड़ गए। ये भाई क्या हुआ, गाड़ी खड़ी थी और पीछे से जो डीटीसी की ग्रीन कलर वाली बस थी उसने रगड़ दिया भाई इसको। और जो डीटीसी बस का ये वाला बीच वाला हिस्सा, जो बस का बीच वाला हिस्सा होता है बॉडी का, लोहे का, वो लगा भाई इस पे। और वो लगने के बाद क्या हुआ, ये पूरा जो हिस्सा था ये यहाँ नीचे तक ये भाई सारा ग्रीन हो गया पूरा। उस गाड़ी, उस जो डीटीसी की बस थी उसका भाई लो फ्लोर बस थी, उसका सारा पेंट यहाँ पे उतर गया इससे। बस ये शुक्र करो कि ये जो अपनी लाइट है ना, टेल लाइट, ये बच गई, बस थोड़ी सी, थोड़े से मार्जिन से बची है ना, तो भाई ये भी टूट सकती थी। और तो ये लगा लो किस्मत बढ़िया थी जिसके कारण भाई ये बच गई। और ये देखो ये, ये हिस्सा भी लगा, ये हिस्सा लगा तो ये देखो यहाँ पे भी पेंट उतर गया। ये एसेसरी का पार्ट और ये एसेसरी भी भाई थोड़ी थोड़ी उतर गई। और ये हमारा तो पार्किंग सेंसर है, पार्किंग सेंसर पे भी इफेक्ट पड़ रहा है, पार्किंग सेंसर भी लगा था, ये भी थोड़ा वैसा होगा। ये देखो ये आपको ग्रीन ग्रीन दिखाई भी दे रहा होगा, ये सारा ग्रीन हो गया था, ये बाद में मैंने रबिंग करके उतरवाया है। मतलब ये यहाँ से लेके यहाँ तक का भाई ये पूरा हिस्सा रगड़ दिया था उसने, बस वाले ने। खड़ी थी ये, खड़ी खड़ी में रगड़ दिया था। और तो भाई हम अंदर ही बैठे थे, पूरी गाड़ी हिल गई थी। मखा ले भाई आज तो हो गया नुकसान बहुत ज़्यादा, पर भाई इसकी बिल्ड क्वालिटी ने बचा लिया। कोई भी कुछ भी कहे भाई, टीन का डब्बा कहे चाहे पीपा कहे, कुछ भी कहे, पर भाई जो रिज़ल्ट था ना, रिज़ल्ट के बाद पता चल गया कि जो ये एन कैप वगैरह है, अगर ये कुछ चीज़ों को टेस्ट करके कुछ रेटिंग देते हैं तो भाई वो रेटिंग काम की है। ये नहीं है कि वो मतलब कि हवा में ही बातों को उड़ा दिए हैं। तो भाई अगर और कोई भी सी भी गाड़ी होती ना, जैसे अगर सेंट्रो होती या वैगनार होती, जो इम्पैक्ट था ना उस इम्पैक्ट के कारण उसका ये नीचे का बम्पर भी टूट जाता और ये ऊपर का पार्ट भी ये टूट जाता। पर भाई गाड़ी झेल गई, बिल्कुल भी इस पे डेंट नहीं है, कोई भी डेंट नहीं है इस हिस्से पे। बस क्या है, ये बॉडी से पेंट उतर गया और भाई ये पेंट उतर गया और जो दूसरा जो बस थी उसका पेंट इस पे चढ़ गया। मतलब कि ये जो पूरा हिस्सा है ये इफेक्टेड है, ठीक है। और भाई ये हिस्सा मतलब अब इस पे दोबारा पेंट कराना पड़ेगा इस हिस्से पे। तो मैं ये सोच रहा हूँ भाई क्यों खाम खा इस छोटे से के ऊपर पूरा क्लेम लिया जाए। क्लेम में भाई वही फाइल चार्ज है और वो करेंगे क्या, वो इसको भाई पेंट ही करेंगे वो भी, ठीक है। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि बाहर से ही करा लो इससे, क्योंकि अगर ये अंदर कराऊंगा ना तो गाड़ी कई दिन वहाँ खड़ी रहेगी, चार पाँच दिन वहाँ खड़ी रहेगी। और भाई फिर फाइल चार्ज है और जो भी खर्चा होगा वो तो सारा इंश्योरेंस में होगा, पर फाइल चार्ज लगा लो बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये देने पड़ेंगे, क्योंकि भाई पंद्रह सौ सीसी का इंजन है तो थोड़ा ज़्यादा फाइल चार्ज लगता है उस चीज़ का। तो भाई मैं ये सोच रहा हूँ इसको बाहर से ही करा लूँ, कोई बड़ी चीज़ तो है नहीं, हज़ार एक रुपये में, हज़ार आठ सौ रुपये में हो जाएगी, ठीक है ना। तो भाई वही बात है, इंश्योरेंस लूँगा फिर अगली नो क्लेम बोनस जीरो हो जाएगा अगली बार, तो मेरे को ही नुकसान है भाई इस चीज़ से। और भाई आप लोग कमेंट करके बताना कि इंश्योरेंस लेना चाहिए या बाहर करा कराना चाहिए, क्योंकि मैंने बाहर अभी पता किया था, वो कह रहे हैं कि भाई बारिश का मौसम हो रहा है अभी पेंट थोड़ा अच्छा ना हो तो इसलिए आप थोड़े दिन के बाद करा लेना। तो भाई जैसे ही ये पेंट, ये बारिश से का मौसम चला जाएगा ना तो तब इसको पे मैं पेंट कराऊंगा। पर भाई गाड़ी ने है ना अपनी बिल्ड क्वालिटी को प्रूव कर दिया है कि हाँ अब की बार maruti ने थोड़ा अच्छा काम किया है गाड़ी बनाने के मामले में। और भाई ये इस गाड़ी का तो पहले से भी नाम था, क्योंकि इसकी जो पुरानी वाली brezza है इसकी जो रेटिंग है वो फोर स्टार रेटिंग है। तो भाई ये इसने तो मतलब कि इस पे, इस गाड़ी पे तो आप विश्वास कर सकते हो maruti की पे, इस ये आपको निराश नहीं करेगी। तो भाई I hope आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आई तो भाई वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। भाई मिलते हैं इसी तरह की और वीडियो में, तब तक के लिए सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.